मुख्यबंतरी शिवराज सिंग की लहार में सुराज अभियान की उर्ड़ही धज्जिया मध्य प्रदेश शिवराज सिंग द्वारा राजस्व विवागर राजस्व नियालों में लम्मित प्रक्रणों की समख्या समय समय पर की जाती है और ये बात भी निकल कर सामने आती है कि नियालों में नियमित सुनवाई ना होने की वज़े से छे माहा तो क्या सालों तक प्रक्रण लमित हैं इसे किसानों और फर्याधियों को बहुत सादा समस्या का सामना करना पड़ता है ताम उम्र हितिग्राहियों की उम्र वकील आवेदन और अधिकारियों की कुर्सी पर बैठने के इंतजार में गुजर जाती है प्रक्रण जसके तस्स बने रहते हैं इसी परिशानी को द्रश्री गोचर रखते हुए हैं मुख्यमंत्री चोहान ने राजस्वने आलो में भूमी के नामंकन सीमांकन बटवारा अभी लेकों में सुधारवान प्रक्राणों की सुनवाई के लिए आवेदकों को अब परिशान ना होना पड़े इस को लेकर योजना को अमली जामा पहना है था कि प्रदेश की जनता परिशान ना हो और ये सुधा जनता को प्रदान की थी कि यदि सुनवाई 30 दिन तक नहीं आती है तो रविन्यू केस मैनेजमेंट सिस्टम से ये स्वयता निर्धारित हो जाएगा और इसकी सूचना भी आवेदक को SMS के माध्यम से मिलेगी मगा लहार अनुविवाग में इस तरह के सुधा मिलना तदूर प्रदेश के लिए अधिकारी कुर्सी पर मिले और उनकी बात तो सुने ये भी गनिमत है घटना लहार अनुविवाग के रोन तहसील की है जहां पर रहमजा निवासी जागिश शर्मा लंबित प्रक्रण से इतने परिशान है कि उनकी भूव स्वामी वाली भूमी नियाली के प्रक्रण में ऐसी उड़ज गई है कि उनकी स्वाता भूमी की दबंग कबजा कर पकी पकाई फसल काथेने के साथ उन्हें जान से मानने की धमकी दे रहे हैं वो लहार अनुविवा लागी अधिकारी सहा मेरे प्रक्रण को संग्यान मिलेंगे जब या तो फर्यादी आरुपी में एक बचेगा और फसल मेरी दबंग गई के चलते आरुपी काट कर ले जाएंगे मेरा एक खेत है दो वीगा जिसमें अमका प्रसाद और रामसिवा के द्वारा जबजश्ती कवजा कर लिया गया है मेरा नेजी भून स्वामी नमबर है इसका मैंने आवेदन जुए तैसिलार रोन को दिया और बिंडम कलक्टर को भी दिया और लार एश्टीम साब को भी द मेरी फची वोही है जब मैं फचट को मैं काटने के लिए गया तो वहाँ पर मुझे जांसे माने की दंकी दी गई और मुझे फची स्कारथ विन ने थाने में की थी लेकिन वहां ठाने से भी आखता थाने थाने में किया इज Okay वहों किया तो अभी अभी आप आइ है अभी ह क्या सुनाम है आपका मेरा नाम जागेश्व सर्मा सलमप राम अक्ताब सर्मा निवासी रेम्या करेने वाला हूं